अस्सलामुअलैकुम guys, welcome back to my YouTube channel Quick Learning with Noor. आज हम Bertolt Brecht के play the Threepenny Opera के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करने लगे हैं। The first question is what are the major themes of the play the Threepenny Opera. क्योंकि इस प्ले में डायरेक्टली ऑडियंस के साथ कम्युनिकेट किया जाता है, इसी वजह से इसके themes या मैसेज को कवर करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। The first one is selfishness, greed और lust for money. Mister Peachum, Macheath और जिनी jenny के करेक्टर में सेल्फिश नेचर और ग्रीड को इजीली ऑब्जर्व किया जा सकता है। अगर हम मिस्टर पिचम के कैरेक्टर को डिस्कस करें तो वो एक लस्टी और ग्रीडी पर्सन है। वो बेगर्स के लिए एस्टेब्लिशमेंट तो करता है, मगर वो ये सब कुछ अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए करता है। वो बेगर्स के लिए अपने दिल में रहम नहीं रखता और वो सिर्फ उनसे प्रॉफिट गेन करना चाहता है। वो इस प्ले में बेगर्स और पुअर्स को एक्सप्लॉइट भी करता है। इस तरह उसके कैरेक्टर में सेल्फिशनेस और ग्रीड फॉर मनी पाई जाती है। इस प्ले के कैरेक्टर एनालिसिस में हम मैकहीथ के कैरेक्टर को डीपली स्टडी कर चुके हैं, तो आप उससे भी हेल्प ले सकते हैं। The next one is the character of Jenny Jenny, जो कि इस प्ले में एक प्रोस्टिट्यूट का रोल प्ले करती है। जिनी jenny की नेचर भी सेल्फिश और ग्रीडी होती है, क्योंकि वो पैसों के लिए कुछ भी कर सकती है। उसके कैरेक्टर के अंदर इंसानियत नाम की कोई चीज़ नहीं होती और वो पैसे के लिए अपने लवर मैकहीथ को भी धोखा दे देती है। The next one is the character of Macheath, जो कि एक फ्रॉड और क्रिमिनल होने के साथ साथ एक लस्टी पर्सन भी था। Modern play the Threepenny Opera के most of the characters flat हैं, क्योंकि वो प्ले के ख़त्म होने तक अपने कैरेक्टर्स और एम्बिशंस को चेंज नहीं करते। मैकहीथ लूसी से सिर्फ इस वजह से शादी करता है क्योंकि वो एक authoritative person sheriff Tiger Brown की बेटी है। The second major theme of the play is exploitation of the bourgeoisie class, जिसमें टाइगर ब्राउन और लंदन में अपॉइंट होने वाली न्यू क्वीन का नाम शामिल है। टाइगर ब्राउन एक फ्रॉड और क्रिमिनल मैकहीथ का फ्रेंड होता है, जो कि मैकहीथ को डाके डालने की परमिशन देने के साथ साथ उसे रिश्वत भी लेता है ताकि उसे पुलिस से बचा सके। वो एक लॉ ऑफिसर होता है, मगर वो डाकुओं को ये अलाउ करता है कि वो लंदन के रूल्स को ब्रेक करें। The next one is the character of queen, जो कि किंग ऑफ थीव्स यानी कि मैकहीथ को फेवर देती है। वो मैकहीथ को ना सिर्फ माफ करती है बल्कि उसे एक रॉयल टाइटल भी देती है। क्वीन के करेक्टर को लंदन की एडमिनिस्ट्रेशन के लिए एक्सप्लॉयटेशन टूल के तौर पर यूज किया गया है, क्योंकि लंदन में शेरिफ टाइगर ब्राउन और क्वीन क्रिमिनल मैकहीथ को सपोर्ट करते हैं, जिसकी वजह से मैकहीथ और उसकी गैंग को और ज्यादा क्राइम्स कमिट करने की हिम्मत आती है। The next one is the hypocrisies of capitalism, which is also a major theme of the play the Threepenny Opera. Play में कैपिटलिज्म के इफेक्ट्स सारे कैरेक्टर्स पर दिखाए जाते हैं। The three penny opera में इंक्लूड किए गए सारे कैरेक्टर्स को मनी और पावर से मोटिवेशन मिलती है। जिनी jenny प्ले के एक एंडिंग सीन में the song of Solomon Macheath के लिए गाती है, जिसमें वो ये कहती है कि मैकहीथ के इमोशन ही उसे बर्बादी की तरफ लेकर जाएंगे। The song of Solomon के थ्रू रीडर्स के सामने इस मैसेज को कंक्लूड किया जाता है, people are better off without the good qualities of wisdom, bravery and emotion that ultimately lead to their downfall. Only self interest is rewarded in the struggle for survival.
इसीलिए लोगों को विजडम, ब्रेवरी और इमोशन जैसी अच्छी क्वालिटीज़ को अडॉप्ट नहीं करना चाहिए जो कि उन्हें डाउनफॉल की तरफ ले जाए और उनकी नेकी ही बाद में उनके लिए पछतावा बन जाए। इस दुनिया में जीने के लिए खुदगर्ज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हिपोक्रेसी करने वाले को रियल लाइफ में पनिशमेंट दी जाती है, मगर प्ले में ऐसा कुछ भी होता हुआ दिखाई नहीं देता। The next one is ironic duplicity. While duplicity means two shades of a human personality और नेचर। प्ले में मैकहीथ, जिनी jenny और टाइगर ब्राउन के कैरेक्टर की डबल साइडेड नेचर दिखाई गई है। जब प्ले की बिगनिंग में मिसेस पिचम मिस्टर पिचम को आकर ये बताती है कि उनकी बेटी पोली पिचम किसी को पसंद करती है, तब वो मैकहीथ को ऐसे डिस्क्राइब करती है कि वो पर्सन देखने में एक जेंटलमैन लगता है क्योंकि उसने हाथ में वाइट ग्लव्स पहने होते हैं और शूज़ के साथ साथ वो हाथ में एक छड़ी भी रखता है जो कि आइवरी से बनी हुई है। सीलिया पिचम मैकहीथ को एक जेंटलमैन कंसीडर करती है, मगर वो रियलिटी में एक फ्रॉड, रेपिस्ट और क्रिमिनल होता है। The next one is the character of Jenny jenny, जिसे प्ले में एक अच्छी लड़की दिखाया गया है, मगर वो मैकहीथ को पैसे के लिए धोखा दे देती है। jenny मैकहीथ के बारे में ये कहती है, he is the last gentleman left in London, यानी कि लंदन में मैकहीथ के अलावा और कोई जेंटलमैन बाकी नहीं बचा।
मगर उसका करेक्टर ये डिसाइड करता है कि वो इस प्ले में सबसे ज़्यादा अनजेंटलमैन है।
ये बात ऑडियंस को ये सोचने पर मजबूर कर देती है कि कैसे लंदन की वैल्यूज दिन ब दिन गिरती चली जा रही हैं, जिसकी वजह से मैकहीथ जैसे क्रिमिनल को जेंटलमैन का टाइटल दिया जाता है। जिनी jenny की नेचर की भी टू साइड्स है जो कि मैकहीथ के सामने हर वक्त उसकी तारीफ करती रहती है, मगर जैसे ही सीलिया पिचम उसे ये ऑफर देती है कि अगर वो मैकहीथ को पकड़वाने में उनकी मदद करेगी तो वो उसे बदले में कुछ पैसे भी देगी। ये सुनकर जिनी jenny मैकहीथ के खिलाफ हो जाती है और सीलिया पिचम के लिए काम करना शुरू कर देती है। The next one is the character of Tiger Brown, जो कि लंदन का शेरिफ होने के साथ साथ आयरोनिकली मैकहीथ का बेस्ट फ्रेंड होता है। और जैसा कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि टाइगर ब्राउन मैकहीथ को पुलिस से बचाने के लिए उससे रिश्वत भी लेता है। प्ले में ये दिखाया जाता है कि क्रिमिनल और कॉप के दरमियान का रिश्ता बहुत ज़्यादा मजबूत है, जिसकी वजह से लंदन में ये रिकॉग्नाइज करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है कि कौन सा पर्सन एडमिनिस्ट्रेशन का पार्ट है और कौन क्रिमिनल है। इसके अलावा इस प्ले के दूसरे themes में ब्रूटैलिटी ऑफ ह्यूमंस और आर्बिट्रेरीनेस ऑफ वैल्यूज भी शामिल हैं। इन themes को हम आगे Symbolism वाले क्वेश्चन में कवर करेंगे। इसके अलावा ऑडियंस पर एलियनेशन इफेक्ट को भी प्रेजेंट किया जाता है, जिसे हम Bertolt Brecht के प्रेजेंट किए गए एपिक थिएटर में कवर करेंगे। The next question is prove Macheath as an anti-hero और analyze the character of Macheath in the play The Threepenny Opera. Question के आंसर में सबसे पहले मैकहीथ के कैरेक्टर को डीपली एनालाइज किया जाएगा। उसके बाद मैकहीथ की नेचर, प्ले में उसे दिया जाने वाला टाइटल और उसके एक्शंस पर फोकस किया जाएगा। लास्टली हम उसके बिजनेस के बारे में डिस्कशन करेंगे और उसकी क्रिमिनल, थीफ, फ्रॉड और रेपिस्ट जैसी क्वालिटीज को डिपिक्ट करते हुए इस क्वेश्चन के आंसर को कवर कर लेंगे। The next question is which symbols are used in the play the Threepenny Opera. This question can also be in the form of how the Threepenny Opera is a symbolic play.
इस क्वेश्चन के आंसर में हम play the three penny opera में यूज्ड होने वाले सिंबल्स को कवर करेंगे। The first one is the moon, जिसे बार बार इस प्ले में सिंबल के तौर पर यूज किया गया है। मून प्ले के कैरेक्टर्स की तरफ से ऑडियंस को एक गाइडिंग लाइट प्रोवाइड करता है। इसके अलावा जब मैकहीथ और जिनी jenny एक डुएट गा रहे होते हैं तो वहाँ पर मून को लव और रोमांस के लिए सिंबल के तौर पर यूज़ किया जाता है, क्योंकि प्ले में मैकहीथ और जिनी jenny के दरमियान एक लव अफेयर होता है। और आप लोगों ने मूवीज़ में ये ऑब्जर्व किया होगा कि किसी भी सीन को और ज़्यादा ब्यूटीफुल और रोमांटिक बनाने के लिए मून को यूज़ किया जाता है। Penny is also used as a symbol in the play the three penny opera which symbolises money. Play के थ्रू ये मैसेज भी प्रेजेंट किया जाता है कि इस वर्ल्ड में लव से ज़्यादा मनी की इंपॉर्टेंस है। किसी भी कैपिटलिस्ट सोसाइटी में मनी को ही ट्रू मोटिवेटर कंसीडर किया जाता है। कैपिटलिज्म एक ऐसा सिस्टम है जिसमें हर पर्सन ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट गेन करना चाहता है और इस प्रॉफिट को गेन करने के लिए वो किसी का भी नुकसान करने के लिए तैयार होता है। पोली मिसेस पिचम के सामने ये दावा करती है कि love is the most important thing in the world. क्योंकि वो मैकहीथ को पसंद करती है, इसीलिए वो अपनी मदर मिसेस पिचम को कन्विंस करने के लिए ये कहती है कि इस दुनिया में प्यार से ज़्यादा इम्पोर्टेंट और कुछ भी नहीं होता। मगर मिसेस पिचम उससे बिल्कुल ऑपोजिट व्यूज़ रखती है और वो ये कहती है मनी रूल्स द वर्ल्ड, यानी कि दुनिया पर सिर्फ पैसा ही हुकूमत करता है। The next one is sex और getting physical pleasure from something. इसी सिंबल को प्ले में टू डिफरेंट फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए यूज़ किया जाता है। फर्स्ट ऑफ ऑल इस सिंबल के थ्रू ये दिखाया जाता है कि कैसे लोग अपनी फिजिकल अर्जीज या डिज़ायर को फुलफिल करने के लिए कोशिश करते हैं। इसकी एग्जांपल प्ले के उस सीन से ली जा सकती है जहां पर पॉली पिचम मैकहीथ को ये एडवाइस देती है कि उसके पेरेंट्स मैकहीथ के सख्त खिलाफ हैं और वो ये कोशिश कर रहे हैं कि पुलिस किसी तरह मैकहीथ को अरेस्ट कर ले, इसीलिए तुम्हें लंदन को छोड़कर कुछ अरसे के लिए कहीं और शिफ्ट हो जाना चाहिए। मगर क्योंकि उसी दिन मैकहीथ की जिनी jenny के साथ वीकली अपॉइंटमेंट होने वाली थी, इसीलिए वो अपनी फिजिकल डिजायर्स को फुलफिल करने के लिए लंदन को छोड़ने की बजाय जिनी jenny के पास चला जाता है। सीन के थ्रू ये दिखाया जाता है कि लोग कैसे अपनी फिजिकल डिजायर्स को सबसे ज़्यादा मोटिवेट करते हैं। सेकेंडली इसी सिंबल के थ्रू ये भी दिखाया जाता है कि किसी भी कैपिटलिस्ट सिस्टम में प्रोस्टिट्यूट भी दूसरे कैरेक्टर से ज़्यादा डिफरेंट नहीं होती, क्योंकि वो ऐसी सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं जिनसे उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा पैसा मिल सके। हर कोई मनी गेन करने और अपने बिजनेस को आगे चलाने के लिए कुछ ना कुछ सेल करता है, मगर वो सिर्फ मनी या वेल्थ को गेन करने के लिए अपनी इज्जत का सौदा कर लेती हैं। The next one is white gloves, जो कि मैकहीथ की फिजिकल अपीयरेंस को सिंबलाइज करता है। उसके ड्रेसिंग स्टाइल को भी आयरोनिक वे में प्रेजेंट किया गया है, क्योंकि जब वो शूज़ और वाइट ग्लव्स को पहनता है और अपने हाथ में आइवरी केन को कैरी करता है तो वो एक जेंटलमैन दिखाई देता है। और इसी रूप में वो पॉली पिचम की मदर मिसेस पिचम से मिलता है, जिससे वो बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो जाती है। उसके वाइट ग्लव्स को ब्रूटैलिटी ऑफ ह्यूमंस के लिए मेटाफर के तौर पर यूज़ किया गया है।
जो कि ये सिंबलाइज करता है कि ऊपर से शरीफ नजर आने वाले इंसान अंदर से कितने ज़्यादा जालिम होते हैं। वो अपने क्राइम्स को अपनी डिसेंट ड्रेसिंग के पीछे छुपा लेता है। सिमिलरली सोसाइटी भी अपने एक्सप्लॉयटेशन को छुपाने के लिए एक जेंटल क्रिश्चियन मोरालिटी का सहारा लेती है। The next symbol that is used in the play is kings and queens. Play the three penny opera के एक्शन को इंग्लैंड में आने वाली न्यू क्वीन की कोरोनेशन के परेड के दौरान दिखाया जाता है। मैकहीथ को किंग ऑफ थीव्स का टाइटल दिया जाता है और उसका करेक्टर ये सिंबलाइज करता है कि लंदन में वैल्यूज कितनी ज़्यादा बिटर हो चुकी हैं। और उसके फादर इन लॉ मिस्टर पिचम को किंग ऑफ द बैगर्स का टाइटल दिया जाता है, मगर उसमें किंग की कोई भी क्वालिटी नहीं पाई जाती। इंग्लैंड में आने वाली न्यू क्वीन मैकहीथ यानी कि द किंग ऑफ थीव्स को माफ़ कर देती है और प्ले के फाइनल सीन में वो उसे एक रॉयल टाइटल भी देती है, जिसकी वजह से वो अरिस्टोक्रेसी का एक रियल मेंबर बन जाता है। क्वीन का ये एक्शन अरिस्टोक्रेटिक सोसाइटी की एब्जर्डिटी को सिंबलाइज करता है। Here the word absurdity means falling into ridiculous and unreasonable actions. Bertolt Brecht readers को यह मैसेज कन्वे करने की कोशिश करते हैं कि क्वीन को ना तो उसे माफ़ करना चाहिए था और ना ही उसे रॉयल टाइटल देना चाहिए था। इसीलिए इस प्ले में किंग्स और क्वींस एक्सप्लॉयटेशन को सिंबलाइज करते हैं। Bertolt Brecht का एपिक थिएटर और थियरी ऑफ Drama भी इस प्ले के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में इंक्लूडेड है, जिसे हम separately Bertolt Brecht as a dramatist में कवर करेंगे और इसके अलावा इस प्ले को एज अ सटायर भी कवर करेंगे। So that's all for today. Thank you so much for watching this video. अगर आज का लेक्चर आपके लिए इन्फॉर्मेटिव था तो वीडियो को लाइक शेयर करके एक अच्छा सा कमेंट भी कर दें। अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। इंग्लिश कोर्सेज से रिलेटेड डिटेल इन्फॉर्मेशन को गेन करने के लिए आप मेरे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। Also you can suggest any new topic in the comment section. So guys, take care of yourself. इंशाल्लाह we will meet in the upcoming video lecture. Till then, अल्लाह हाफिज़।